Pawan Singh ने जो लकीर खींची है वाकई उसके आसपास भी Khesari Lal Yadav तो नजर नहीं आते। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं यह भी आपको बताऊंगा, और किस तरीके से Pawan Singh का नाम जो है बॉलीवुड से लेके पूरे साउथ तक छाया हुआ है और उनके नाम का डंका बज रहा है, यह भी आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ इसके बारे में भी जानकारी दूंगा कि किस तरीके से बॉलीवुड के कलाकार जो हैं वो चाहते हैं कि काश Pawan Singh भी उनके साथ एक वीडियो कर ले और तू आई नहीं की तरह वो भी हिट हो जाए। इसके बारे में भी आपको जानकारी दूंगा और इस बात से भी आपको अवगत कराऊंगा। और फिर मैं आपसे जानना भी चाहूंगा कि आखिरकार लकीर खींचना किसे कहते हैं अगर Pawan Singh ने लकीर नहीं खींचा है तो। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप Janta Junction देख रहे हैं। Pawan Singh और खेसारी को लेकर हमेशा से ये कहा जाता है कि Pawan Singh और खेसारी के बीच में टक्कर है, ये दोनों एक दूसरे के जो है वो कॉम्पिटिटर हैं। लेकिन आज मैं आपको एक बात बताऊंगा और इन बातों से प्रूफ हो जाएगा कि Pawan Singh का टक्कर Khesari Lal Yadav से तो नहीं है, Pawan Singh का टक्कर अब बॉलीवुड के बड़े-बड़े स्टार कलाकारों से है और Khesari Lal Yadav वहां तक अभी नहीं पहुंचे हैं। इसका कारण क्या है सबसे पहले आप समझ जाइए। आपको याद होगा Pawan Singh ने इस बात का जिक्र किया था कि अगला म्यूजिक वीडियो जो है वो Badshah और बी प्राक के साथ करने वाले हैं। इसके ऊपर बातचीत जो है वो चल रही है और आपको ये ज्ञात भी होगा कि किस तरीके से Pawan Singh ने इस बात का जिक्र किया था कि Badshah और इसके साथ साथ बी प्राक जो है उनके साथ कोलैब करने वाले हैं और गाना गाने वाले हैं। तू आए नहीं के बाद जो उनको बूम मिला हुआ है पूरे बॉलीवुड में और पूरा पूरा जो बॉलीवुड उनके नाम का कायल है, दीवाना है इस गाना को सुनने के बाद, ये काबिले तारीफ है। अब आइए दूसरे नंबर पे आ जाते हैं। अभी जो Pawan Singh का मार्केट वैल्यू है पूरे बॉलीवुड में, वहां पे Khesari Lal Yadav दिखाई नहीं दे रहे हैं। और इसी वजह से आपको यह भी बता दूं कि जितने भी बड़े-बड़े बॉलीवुड के कलाकार हैं, सेलिब्रिटी हैं, वो Pawan Singh के साथ काम करना चाहते हैं। और उसी में एक और नाम जुड़ गया है और वो नाम है Nawazuddin Siddiqui का। क्या शानदार कलाकार हैं, इनके बारे में जो है किसी से छुपा नहीं है। इन्होंने अपने टैलेंट का लोहा हर एक मूवी में मनवाया है और इनके टैलेंट के सभी लोग कायल हैं। इनसे जब एक मीडिया के द्वारा यह पूछा गया कि क्या आप Pawan Singh के साथ कोलैब करना चाहेंगे, तब इनका जवाब था कि क्या डायनेमिक पर्सनैलिटी है Pawan Singh के, Pawan Singh की, क्या उनकी फैन फॉलोइंग है, क्या उनका जलवा है, बिल्कुल मैं चाहूंगा कि Pawan Singh के साथ काम करूं। और ये बात Nawazuddin Siddiqui Pawan Singh के लिए बोल रहे हैं, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Pawan Singh का जो एक लेवल है वो कहां पहुंच गया है, जहां पे सभी स्टार जो हैं वो कह रहे हैं कि वो Pawan Singh के साथ काम करेंगे। इससे पहले जब वो एक पॉडकास्ट में गए थे उस दौरान ये भी बात आया था कि कुछ जो हिंदी मूवी के जो डायरेक्टर हैं वो भी Pawan Singh को अपने मूवी में बतौर एक्टर बॉलीवुड में लॉन्च करने वाले हैं और इसकी भी बातें चल रही है। साउथ में भी ये बात आया था कि साउथ के किसी बड़े मूवी में ये गाना गा सकते हैं और इसके ऊपर भी बातचीत चल रहा है। तो एक बात बताइए भाई साहब, लकीर इसे खींचना नहीं कहते तो किसे कहते हैं? और ये जो लकीर है इसके आसपास अभी कौन सा आपको भोजपुरी का कलाकार दिखाई दे रहा है? क्या Khesari Lal Yadav इस लेवल पे दिखाई दे रहे हैं? क्या Khesari Lal Yadav के लिए ये बात का जिक्र किया है Nawazuddin Siddiqui ने? क्या सुखविंदर सिंह जो कि चाहते हैं पवन सिंह के साथ काम करना, इन्होंने भी एक बात, इन्होंने भी इस बात का जिक्र किया था कि ये चाहते हैं कि पवन सिंह के साथ ये कोलैब करें। क्या सुखविंदर सिंह जो कि पंजाब के एक बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं, इनके कई गाने जो हैं वो बहुत शानदार रहे हैं और इनके गाने जो हैं कई बार इनके गाने की जो है वो चर्चा हमेशा होती रहती है। तो क्या सुखविंदर सिंह जब ये कह रहे हैं कि ये पवन सिंह के साथ कोलैब करना चाहते हैं, तो क्या इन्होंने कभी खेसारी के साथ कहा है? तो लेवल किसे कहते हैं और लकीर खींचना किसे कहते हैं? आखिरकार इस लकीर के आगे आपको कौन सा एक्टर या फिर कौन सा भोजपुरी का कलाकार दिखाई दे रहा है? और यही कारण है कि पवन सिंह ने जो लकीर खींचा है उसके आसपास भी कोई दूसरा कलाकार तो नहीं दिखाई दे रहा है। और जिस तरीके से अभी इनका बॉलीवुड में एक तरीके से डंका बज रहा है इनके नाम का कि पवन सिंह, और देख लीजिएगा कुछ सालों में आपको ये देखने को भी मिल जाए कि पवन सिंह बतौर बॉलीवुड एक्टर भी काम कर रहे हैं, जल्द ही उनकी मूवी भी आ सकती है। अंदर खाने से खबर आ रहा है कि भाई उनका और बॉलीवुड का कुछ काम वाम जो है वो शुरू भी हो चुका है और जल्दी ही आपको पवन सिंह चौंकाने भी वाले हैं। तो आखिरकार लकीर खींचना और अपने आप को साबित करना इसे ही कहते हैं जो पवन सिंह ने किया है। और भोजपुरी से निकल के जिस तरीके से इन्होंने भोजपुरी को एक अलग लेवल पे पहुंचाया है, तू आई नहीं गाने में भी जो इन्होंने भोजपुरी टच दिया है, उसके बाद जो इन्होंने एक अलग लेवल पे भोजपुरी को पहुंचाया है, इसकी वजह से पूरे भोजपुरी समाज को इन पे गर्व है और पूरे बिहार के लोग इस बात को मानने को तैयार भी हैं कि पवन सिंह ने जो लकीर खींची है उसके आसपास कोई और नहीं है। मतलब पवन सिंह अभी भोजपुरी के सबसे बड़े स्टार हैं और इसमें कोई शक नहीं है। बाकी बोलने को कहने को लोग कोई कुछ भी कहे, लेकिन जिस तरीके के अभी इनके काम चल रहे हैं, सुखविंदर सिंह, बादशाह, बी पराग साउथ मूवीज में, बॉलीवुड में, उसके बाद अभी मूवी लॉन्च करने वाले हैं, तो इससे बड़ा और क्या लकीर हो सकता है? और कौन सा भोजपुरी का एक गायक जो बिल्कुल नीचे स्तर से उठा और उसके बाद अब बॉलीवुड में गाना गा रहा है, बतौर एक्टर लॉन्च हो रहा है, जरा हमें यह भी बता दीजिए। लोग कहा कि बॉलीवुड में तो बहुत लोग गाना गाए हैं, लॉन्च कौन हो रहा है, किसके साथ इस तरीके से कोलैब करने की हुजूम और भीड़ लगी हुई थी, किसके साथ बादशाह और बी पराग के गाने आए थे, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना और शायद इसे ही लकीर खींचना कहते हैं जो पवन सिंह ने काम किया है। बाकी बोलने के लोग कुछ भी कहें, आप पवन सिंह और पावर स्टार के बारे में क्या कहना चाहते हैं कृपया कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचा सकते हैं। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।